Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. I am Kanwal. तो देखिए, पहले हमने Navratnas ऑफ चंद्रगुप्त के बारे में डिस्कस किया था और आज हम डिस्कस करेंगे Navratnas of Akbar. ये जो नौ पर्सनैलिटीज़ हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं आपके मिडेवल में से, कल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इससे पहले भी एक क्वेश्चन पूछा जा सक जा चुका है जो कि तानसेन के ऊपर था। अगर वो क्वेश्चन आपको नहीं पता, आपने चीज़ें नहीं पढ़ी उसके बारे में, तो वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करना वहाँ पर काफ़ी डिफ़िकल्ट था। तो यहाँ पर मैंने कोशिश की है जितने भी रेलिवेंट सोर्सेज हैं, जितने भी रेलिवेंट न्यूज़पेपर आर्टिकल्स मेरे को मिले, मैंने उन सबसे इंफॉर्मेशन को कंपाइल करके आपके सामने यहाँ पर पेश किया है। और 99.99% अगर इसमें से अब क्वेश्चन आएगा तो आप बहुत आसानी से वहाँ पर अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो ये सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो पहला हमारा नवरत्न है अबुल फजल। आपने जो इनका नाम वो ऐन अकबरी या फिर अकबरनामा के रेलेवेंस में पढ़ा होगा, क्योंकि वो जो बायोग्राफी है अकबर की वो इन्होंने ही लिखी थी। इनकी जीवनी की अगर मैं आपको एक कहानी सुनाऊं तो ये अपने टाइम के प्रोडिजी थे। ये by the age of five ये पढ़ना लिखना जान गए थे, जो उस टाइम के अंदर बहुत ही बड़ी बात थी। उस टाइम का पाँच साल में पढ़ना लिखने का आज आप एक या दो साल में पढ़ना लिखने के हिसाब से सोच सकते हैं। तो उसके इनके जीवनी में से एक कहानी ये मशहूर है कि जब ये तेरह साल की उम्र में थे, क्योंकि पढ़ने लिखने में लिखने में बहुत ज़्यादा शार्प थे, तो इनको एक डिक्शनरी मिली जो कि पर्शियन में थी और उसको बहुत ज़्यादा वो ख़राब हालत में थी, उसको वाइट आंट्स ने खा लिया था, तो बहुत ज़्यादा पेजेस जो थे वो ख़त्म हो चुके थे। तो इन्होंने क्या किया, क्योंकि इनको पूरी की पूरी डिक्शनरी याद थी, तो इन्होंने वहाँ पर पेजेस को बीच में अटैच करके उस पूरी डिक्शनरी को अपनी मेमोरी के साथ रिप्रोड्यूस कर दिया। और जब इनकी बनाई हुई डिक्शनरी को दोबारा से चेक किया गया ओरिजिनल डिक्शनरी के साथ, तो सिर्फ तीन गलतियाँ वहाँ पर देखने को मिली। तो इनकी बहुत ज़्यादा वाहवाही हो गई और इनको अल्टीमेटली अकबर के कोर्ट में वहाँ पर जगह मिल गई और ये एक वन ऑफ the Navratnas बन गए। तो इस कहानी से आप इनके बारे में याद रखेंगे। अगर इनके रियल नेम के बारे में बात करते हैं तो वो है शेख अबुल अल फजल इब्न मुबारक। आपने को इनके भाई के बारे में भी सुना होगा जो कि है कोर्ट पोएट, जिनका नाम है फैज़ या फिर हम फैज़ी के नाम से जानते हैं। तो ये दोनों भाई काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट है उस टाइम के अंदर जब अब अकबर का रेन हुआ करता था। उसके अलावा इनका जो एक और काम जो आपको पता होना चाहिए वो है that he translated the Bible into the Persian language. तो ये चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद अगर हम राजा बीरबल की बात करते हैं तो बहुत फेमस करेक्टर हैं। जितने भी हमारे यहाँ पर बच्चों को कहानियाँ सुनाई जाती हैं उनमें बहुत फेमस है अकबर बीरबल बीरबल की कहानियाँ हैं।
कार्टून्स बहुत ज़्यादा आपने देखे होंगे इनके ऊपर, तो बहुत ही वेल नोन पर्सनैलिटी है हमारे इंडियन अगर सब कॉन्टिनेंट में अगर फोकलोर की बात करते हैं तो। इनका जो रियल नेम है वो है महेश दास। जैसे कि नाम से ही पता लगता है कि ये एक हिंदू फैमिली में बॉर्न एंड ब्रॉटअप है। एंड इनको जो नाम दिया गया था राजा बीरबल का, it was given by Akbar. जो तानसेन के ऊपर क्वेश्चन था वो भी ऐसा ही था कि जो तानसेन नाम दिया था वो अकबर ने में नहीं दिया था, वो चार ऑप्शंस में से एक ऑप्शन था। तो इनका जो नाम है राजा बीरबल वो अकबर ने ही दिया था। ये उनके टाइम पीरियड के अंदर he was basically foreign minister और काफ़ी एक तरह से स्ट्रेटेजिक एडवाइज़र भी थे अकबर के लिए। And he was the only Hindu जिन्होंने उनके द्वारा चलाया हुआ जो धर्म था दीन इलाही उसको अडॉप्ट किया था, बाकी किसी भी हिंदू ने उनके धर्म को अडॉप्ट नहीं किया था। तो बहुत ज़रूरी फैक्ट है जो कल को आपको वहाँ पर पूछा जा सकता है। और इनका देहांत कैसे होता है वो भी ज़रूरी है जो आपने ध्यान में रखना है कि ट्राइबल्स के खिलाफ ये एक आ, अपनी आर्मी को लीड कर रहे थे, उस पूरे बैटल के दौरान ये मारे मारे गए और इनके साथ कहा जाता है कि 8000 आर्मी मैन मारे जा चुके थे। और ये उस टाइम के अंदर मुग़ल इंडिया के की अगर हम बात करते हैं तो सबसे बड़ी हार थी मुग़ल्स की। तो ये चीज़, ये सब बातें आप इनके बारे में ध्यान में रखेंगे। उसके बाद हम बात करते हैं अब्दुल रहीम खान खाना। शायद आप इसके बारे में आपने ना पढ़ा हो, अगर आपने जोधा अकबर मूवी देखी हो तो अकबर के जो रेजेंट होते हैं, जो उनके गार्डियन होते हैं कि जब तक वो गद्दी के ऊपर नहीं बैठते, जो उनके सलाहकार होते हैं बैरम खान, तो ये उनके बेटे होते हैं बैरम खान के, अब्दुल रहीम खान खाना। ये बहुत ही ज़्यादा मशहूर होते हैं अपने उर्दू कपलेट्स के लिए और इनको एक टाइटल दिया जाता है अकबर के द्वारा जो कि है मिर्ज़ा खान। ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। जब राणा प्रताप के टाइम पे जब ये एक पूरा सिनेरियो होता है तो उस टाइम के ऊपर ये कृष्णा के लिए अपने डिवोशनल सॉन्ग्स लिखते हैं और काफ़ी ज़्यादा इनको प्रसिद्धि मिलती है कि ऑल्दो बीइंग अ मुस्लिम इन्होंने बाकी धर्मों के लिए भी उसी अपने मन से वहाँ पर पोइट्री की साधना की। और उसके अलावा जो एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो ये है कि आपको पता होगा कि बाबर की जो ऑटोबायोग्राफी है तो ज़ूके बाबरी या फिर मेमोयर्स ऑफ बाबर, जो कि चागताई टर्किश लैंग्वेज में लिखी गई थी, इन्होंने उसको ट्रांसलेट किया था इनटू बाबरनामा जो कि पर्शियन लैंग्वेज में है। ये जो फैक्ट है, ये सिंगल स्टैंड अलोन फैक्ट, ये आपको बहुत बार Prelims के अंदर पूछा जा चुका है, तो इसको आप ध्यान में रखेंगे। इनकी दो बुक्स हैं एस्ट्रोलॉजी के ऊपर, एक तो है खाते खौतम और दूसरी है द्वात्रिंश शदगोवली। तो ये भी चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। दोनों बुक्स हैं, अगर मेरे से सही से प्रोनाउंस ना हो तो हुआ हो तो मैं उसके लिए माफ़ी मांगता हूँ। आप इन दोनों के बारे में थोड़ा बहुत बस आइडिया रख लेंगे। उसके बाद हम बात करते हैं तानसेन के ऊपर, जिसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था। तो इनका जो ओरिजिनल नेम है वो है राम ताऊ। नाम से पता लगता है कि हिंदू फैमिली में इनका जन्म हुआ था, पर बाद में अपने जीवन के लास्ट के दौर में ही कन्वर्टेड इनटू इस्लाम।
अगर हम बात करें इनके म्यूज़िक की बात करते हैं, क्योंकि म्यूजिशियन थे, बहुत बड़े म्यूजिशियन हैं। कहा जाता है कि जब ये अपने राग छेड़ते थे तो उनमें इतनी पावर थी कि बारिश हो जाया करती थी। सो, इनके जो गुरु थे उनका नाम है स्वामी हरिदास। और जब म्यूज़िक की इन्होंने पूरी शिक्षा ली है वो ली है हज़रत मोहम्मद गौस से। ये पहले कोर्ट म्यूजिशियन हुआ करते थे और किसी राजा के, अकबर के अपने जीवन के 60 साल के बाद वो अकबर के कोर्ट में जाते हैं, पर उससे पहले he was a court musician in the darbar of Raja Ramchandra of Bandhavgarh. ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है क्योंकि हमको इस तरह से चीज़ें नहीं समझाई जाती तो हमको लगता है कि ये अकबर के कोर्ट में ही थे। पहले भी अकबर ने इन्हों इनको बुलाया था कि आप मेरे कोर्ट में आके एज अ कोर्ट म्यूजिशियन रहिए, पर इन्होंने पहले मना कर दिया था और वो कहते जहाँ पर मैं हूँ मैं वहीं पर खुश हूँ। पर उसके बाद इनके गुरु ने इनको कहा कि क्योंकि तू इतना बड़ा म्यूजिशियन है, इतना बड़ा सिंगर है, तो और लोगों की सेवा करने के लिए तेरे को और बड़े कोर्ट में जाना चाहिए। तो 60 साल की उम्र में ये अकबर के पास फिर गए थे। जो इनका टाइटल है, दो टाइटल्स हैं इनके पास। जो इनका ओरिजिनल नेम है वो तो रामताऊ है, तो जो मियाँ, इनका जो पूरा नेम है वो है मियाँ तानसेन। इसमें जो मियाँ शब्द है वो दिया गया था अकबर के द्वारा, जिसका मतलब होता है लर्न्ड मैन। और जो दूसरा पिछला लास्ट नेम है तानसेन, वो किसने दिया था? It was given by Raja Vikramjit और ग्वालियर। तो जैसे मैंने आपको बताया, इस बार इसके ऊपर क्वेश्चन आया था कि Tansen title was given by Akbar, तो वो चीज़ गलत थी जो कि उस क्वेश्चन का आंसर था। तो आई होप अब आपको अंदाज़ा होगा कि किस डेप्थ तक हमने इन चीज़ों को कवर करना है। इनकी जो बहुत प्रसिद्धि होती है वो ध्रुपद म्यूज़िक और इनके जो इन्होंने नए राग निकाले थे उसके लिए है। इन्होंने दो क्लासिक बुक्स लिखी हैं म्यूज़िक के ऊपर, वो चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। एक तो है श्री गणेश स्तोत्र और दूसरा है संगीत सारा। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, इनको आप प्लीज़ एक बार नोट डाउन कर लीजिए। उसके बाद हम फैज़ी की बात करते हैं। जब हमने सबसे पहला नवरत्न डिस्कस किया था जो कि था अबुल फजल, ये उनके भाई हैं। इनका जो रियल नेम है ऑलमोस्ट सेम है, शेख अबुल अल फैज़ इब्न मुबारक, वहाँ पर सिर्फ फजल था। और इनका जो पेन नेम है वो है फैज़ी। बहुत फेमस पोइट है, अगर आपने इनकी पोइट्री पढ़ी हो तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। So he was also the education minister of Akbar. और अकबर के तीन जो बेटे थे, सलीम, मुराद और दानियल, ये उनको ट्यूटर करते थे, उनको पढ़ाया करते थे। इनके द्वारा एक फेमस जो ट्रांसलेशन की गई थी वो है that he translated Lilavati into Persian. अब ये जो लीलावती है ये मैथमेटिक्स के ऊपर एक वर्क है बाय दी भास्कराचार्य। तो ये दोनों फैक्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा।
उसके बाद हम राजा मानसिंह के बारे में बात करते हैं। तो बहुत फेमस राजा हैं राजस्थान साइड के। So basically he was the Raja of Amber and a general in the Akbar army, और उनके एक सबसे ट्रस्टेड जनरल्स में से एक थे। अगर इनके रिश्ते की बात करते हैं अकबर के साथ, तो अगर आपने जोधा अकबर देखी हो तो उनके जो पिता होते हैं, जो जोधा के पिता होते हैं, तो ये उसके ग्रैंडसन होते हैं। So he was also the grandson of Akbar's father in law Bharmal, जो कि जोधा के पिता हैं। And he was fondly refer to as Farzand by the emperor, जिसका मतलब है लवली सन। इसका मतलब लवली सन होता है, आपको इसके साथ ध्यान में रहेगा। और ये इन जब बहुत फेमस बैटल हुआ था जिसका नाम है बैटल ऑफ हल्दी घाटी, जो कि महाराणा प्रताप के खिलाफ हुआ था, तो मुगल आर्मी को इनके द्वारा ही लीड किया गया था। उसके बाद हम राजा टोडरमल की बात करते हैं। तो ये उस टाइम के अंदर अकबर के फाइनेंस मिनिस्टर थे। पहले ये शेर शाह सूरी, जब हुमायूं के बाद जब पूरी सूरी डायनेस्टी आ जाती है तो उनके टाइम में भी सूरी डायनेस्टी के लिए भी इन्होंने काम किया, और जब दोबारा से हुमायूं आते हैं तब ये वहाँ पर मुग़ल एम्पायर के अंदर अपनी सर्विसेज देने लग जाते हैं। बाद में ये फाइनेंस मिनिस्टर बनते हैं और इनके द्वारा बहुत ज़्यादा इनोवेशंस की जाती हैं in the field of standard weights and measures, land survey and settlement system. और हमारे इंडिया के अंदर एक पटवारी सिस्टम चलता है जो कि बेसिक लैंड असेसमेंट करता है, जो कि पूरे डॉक्यूमेंट्स तैयार करता है, और इनको कहा जाता है father of the patwari system, जो आज भी हमारे इंडिया में वहाँ पर यूज़ में है। अगर इनकी जीवनी में से आपको एक कहानी सुनाऊं तो वो ये है, आपने जैसे सिखिज्म में जो छोटे साहिबजादे हैं जोरावर सिंह एंड फतेह सिंह, जिनको दीवारों के बीच में चुनवा चिनवा दिया गया था during the reign of Aurangzeb, तो वहाँ पर सरहिंद का एक गवर्नर होता था जिसका नाम है वज़ीर खान। तो जब उन बच्चों को चिनवा दिया जाता है तो एक जगह चाहिए होती है जहाँ पर उनका संस्कार किया जा सके। तो क्या है, जो वज़ीर खान होता है तो जगह देने से मना कर देता है और ये कहता है कि अगर कोई इंसान इन पूरी जितनी जगह चाहिए आपको जहाँ पर आप इन बच्चों का संस्कार करेंगे, अगर आप सोने की मोहरें बिछा देंगे तभी मैं आपको उस जगह को दूंगा, नहीं तो मैं आपको कभी जगह ही नहीं दूंगा, आप कभी भी संस्कार नहीं कर सकते उन दो छोटे साहिबजादों का। तब उस टाइम के ऊपर राजा टोडरमल ने वहाँ पर सोने की मोहरें बिछाई थी और उसने एक साथ में कंडीशन ये रखी थी कि आप मोहरों को सीधा नहीं बिछा सकते, आपको उनको खड़ा करना पड़ेगा ताकि सरफेस एरिया कम हो जाए। और आज भी कहा जाता है कि वो जो जगह है वो दुनिया की सबसे कॉस्टलीस्ट जगह है, क्योंकि उस छोटी सी जगह का ही इतना ज़्यादा उसमें मोहरें आ गई थी और आज तक कोई भी दुनिया की ऐसी जगह नहीं है जो पैसे में उस चीज़ को कम्पीट कर पाए। तो ये कहानी है, इसके साथ आपको इनके बारे में ध्यान में रहेगा। उसके बाद जो लास्ट के दो Navratnas है, सबसे पहले है मुल्ला दो प्याजा, जो कि उस टाइम के होम मिनिस्टर हैं, जैसे आज अमित शाह जी हैं, और उसके साथ साथ he is advise he was the adviser to Akbar. और ये कहा जाता है कि ये सच में नहीं थे, सिर्फ कहानियों में इनका रेफरेंस हमारे को मिलता है, तो ये डिस्प्यूटेड है। अगर आप इनके बारे में भूल भी जाएंगे तो आपको कोई ज़्यादा बात नहीं है। और लास्ट में है फ़कीर अजाउद्दीन, ये एक सूफी मिस्टिक थे और उनके टाइम के अंदर रिलीजियस मिनिस्टर की तरह काम करते थे। तो ये पूरे के पूरे नौ हमारे Navratnas हैं। ये वो क्वेश्चन था जो 2018 में Prelims में आया था कि मियाँ तानसेन की अगर हम बात करते हैं तो कौन सी स्टेटमेंट गलत है। तो पहली स्टेटमेंट गलत है, जैसे मैंने आपको बताया कि तानसेन का जो टाइटल है वो विक्रमजीत ने दिया था, वो was the king of Gwalior, और मियाँ का टाइटल अकबर के द्वारा दिया गया था। बाकी सभी बहुत ईजी स्टेटमेंट्स हैं, आपको आती ही होंगी। तो आई होप आपको ये सभी नौ के नौ Navratnas अब याद रहेंगे। जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं प्लीज़ उसको नोट डाउन कर लीजिए या फिर इस PDF को निकाल के वहाँ पर अंडरलाइन या हाईलाइट कर लीजिए, इससे बाहर आपको वहाँ पर क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। सो आई होप कि मैं इस पूरे आज के टू मिनट के साथ, फ्यू मिनट सीरीज़ के साथ ईमानदारी रख पाया हूँ और अच्छे से समझा पाया हूँ। अगले टू मिनट में मिलेंगे एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thank you so much.